घर के वास्तु को ठीक करने के लिए, घर के फेंगशुई को बेहतर करने के लिए इंडोर पौधे सबसे कुशल तरीकों में से एक हैं। आप इन पौधों को घर में लगा करके अपने घर के वास्तु को ठीक कर सकते हैं। जब आप प्रकृति को घरों में लाते हैं तो आप जीवन शक्ति को बढ़ावा देते हैं और इंडोर पौधे को लगाकर वायु की गुणवत्ता में वृद्धि करते हैं। आज ऐसे पौधों के बारे में बता रही हूँ जो एयर प्यूरिफाइंग प्लांट की तरह काम करते हैं। फेंगशुई वायु शोधक पौधों के नाम से इसे आप कहीं भी गूगल पे या कहीं भी सर्च कर सकते हैं। और पहला पौधा है ये मनी प्लांट। इसे आप किसी भी नाम से ले सकते हैं, पोथोज के नाम से भी मिलेगा और मनी प्लांट की कई सारी वैरायटीज़ आती हैं, कोई भी लगा सकते हैं। ये पौधे घर के अंदर हवा को शुद्ध करते हैं। आपके घर में हवा को साफ करने वाले ये आदर्श पौधे माने जाते हैं। इन्हें फिल्टर्ड सनलाइट में आप अपने लिविंग रूम में, ड्राइंग रूम में रख सकते हैं। इस पौधे की सुंदरता यह है कि इसे बनाए रखना बहुत ही आसान है और इसके केयर के बारे में यदि आप जानना चाहते हैं तो मेरे एवरग्रीन वाले चैनल पर जाकर देख सकते हैं। ये पौधे जहाँ भी लगे होते हैं वहाँ एक पॉजिटिव इन्वायरमेंट होता है, पॉजिटिव ऊर्जा को आकर्षित करते हैं। तो इन पौधों को आप जहाँ भी लगा रहे हैं वहाँ साफ़ सफाई का विशेष ध्यान रखिए। ये पौधे हमेशा ऊपर की तरफ, ऊंचाई की तरफ रहें, इस बात का ध्यान रखिए। कभी भी पत्तों को ज़मीन पर ना फैलाएं, ये कहीं ना कहीं वास्तु दोष को उत्पन्न करेगा। ये पौधे हवा में मौजूद जो आप यूँ कह सकते हैं जहरीले गैस होते हैं, उन्हें सोखने की क्षमता रखते हैं। तो ये जो मनी प्लांट के पौधे हैं ये बहुत आसानी से अभी नर्सरी से लेकर के आप लगा सकते हैं। दूसरा पौधा है areca palm. Areca palm indoor चलने वाला एक बहुत ही अच्छा एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है। इसे छोटे कंटेनर में आप लगा सकते हैं, छोटे बड़े किसी भी तरीके के कंटेनर में ये लग जाता है। इन पौधों को ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा कोई केयर करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ज़्यादा पानी देने से ये पौधे ख़राब हो जाते हैं, लेकिन आपके घर, घर में एक बहुत ही अच्छी ग्रीनरी को ऐड करते हैं और ये वायु को शुद्ध करने वाले पौधे होते हैं। अगला पौधा है ड्रेसिना का पौधा। छोटे कंटेनर में बहुत ही लंबा ग्रो हो जाता है ड्रेसिना। ड्रेसिना की बहुत सारी वैरायटी आती है, आप कोई भी लगा सकते हैं। इन पौधों को कटिंग के द्वारा भी लगाया जाता है। मार्च अप्रैल में इनकी कटिंग और रेनी सीजन में बहुत आसानी से लग जाती है। ये पौधे हवा को शुद्ध करते हैं, पॉजिटिव एनर्जी देते हैं और वातावरण को खुशनुमा बनाकर रखते हैं। तो इन पौधों को आप अपने घर में ज़रूर लगाएं। इन पौधों को ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा पानी से ये पौधे ख़राब होने लगते हैं। तो एक बार लगाने के बाद आप वीक में एक बार पानी दीजिए। इसे इंडोर भी रख सकते हैं और आउटडोर भी रख सकते हैं। आउटडोर में धूप से बचा कर रखना है, प्रॉपर धूप में इसे कभी भी ना रखें। अगला पौधा है स्नेक प्लांट।
एक बहुत ही जाना माना एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है। इसे आप घर के अंदर, वॉशरूम के अंदर या किचन में कहीं भी रख सकते हैं। ये जो पौधे होते हैं ये सुरक्षात्मक ऊर्जा प्रदान करते हैं। ये सांप के पौधे के नाम से भी आपको मिल जाएगा और ये सिंसेवेरिया के नाम से भी मिलेगा। इस पौधे को अपने बेडरूम में लगाने से आपको अच्छी नींद आएगी। यह पीले सिर वाला एक आप यूँ कह सकते हैं सकलेंट की वैरायटी वाला पौधा है जो रात में ऑक्सीजन को छोड़ता है। इस बात का विशेष ध्यान रखिए कि रात में ऑक्सीजन को जो पौधे छोड़ते हैं उन पौधों को अपने घर के अंदर ज़रूर लगाइए, जिससे आप आराम करते समय अधिक आसानी से सांस ले सकते हैं। यह पौधा हवा में जाइलीन, टोल्यूइन, बेंजीन और कई सारे ऐसे जहरीले गैसों को हटा देता है। तो इन पौधों को आप अपने घर में लगाइए, बेडरूम में लगाइए, किसी भी जगह पे लगा सकते हैं। एक तो ये देखने में सुंदर होते हैं, इसकी बहुत वैरायटी आती है और छोटे कंटेनर में पेड़ नुमा आकृति ले लेते हैं। इन पौधों को कोई खाद की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा पानी देने से इनकी पत्तियाँ ख़राब होने लगती हैं। गर्मियों में आप इसे अंदर रखिए, सर्दी के समय में आप इसे ओपन में बाहर रख सकते हैं। अगला पौधा है रबर प्लांट का पौधा। इसके लिए भी तेज़ धूप की ज़रूरत नहीं है, पानी ज़रूरत के अनुसार दीजिए। ऊपर की सॉइल जब आपको ड्राई नज़र आए तब आप पानी दे दें। ये जो पौधे होते हैं ये आपके घर के अंदर ख़राब ऊर्जा का मुकाबला करने के लिए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को फ़िल्टर करने के लिए जो कंप्यूटर से निकलता है या ऐसे किसी भी उपकरण से, उसमें लड़ने में मदद करते हैं। ये पौधे एक शांतिपूर्ण वाइब का आप कह सकते हैं उत्सर्जन करते हैं। यदि आप इसे अपने घर में लगाने की सोच रहे हैं तो ऐसे जगह पे लगाइए जहाँ पर कि बहुत सारा इलेक्ट्रिक का सामान रखा हुआ है। ये है डिफेनबेकिया, ये भी एक एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है, लेकिन यदि आपके घर में पेट्स है तो उससे इन्हें दूर रखिए। इसके पत्ते जहरीले होते हैं और इन्हें कट करने पर इसके अंदर से मिल्क जैसी एक चीज़ निकलती है, उस चीज़ से अपने पेट्स को बचा कर रखें, बच्चों को बचा कर रखें। इन पौधों को ज़्यादा पानी देने से ये ख़राब हो जाते हैं। ये फर्न का पौधा, फर्न बहुत तरीके का आपको मार्केट में मिल जाएगा। कोई भी फर्न का पौधा आप लगा सकते हैं, इसे इंडोर भी रख सकते हैं। इसकी मिट्टी को नम रखा जाता है, लेकिन ये एक प्रकार का आप यूँ कह सकते हैं कि विशेषज्ञों का ये मानना है कि ये हवा में एक पॉजिटिव एनर्जी का संचार करते हैं। तो इन पौधों को अपने घर में लगाने से आप एक अच्छी ऊर्जा या जीवंत ऊर्जा को घर में लेकर आते हैं। यह एलोवेरा लक्ष्मी का प्रतीक होता है, ये एक औषधीय पौधा भी है। एलोवेरा तो घर में लगाने का चलन बढ़ गया है, आप एलोवेरा को अपने घर में ज़रूर लगाइए। अगला पौधा है क्रोटोन का पौधा।
नकारात्मकता को दूर करने के लिए आप इन पौधों को नियमित रूप से साफ़ सफाई रखें, यानी कि पत्तियों को हमेशा वॉश करते रहें। सर्दियां ज़्यादा हैं तो कपड़े से पोंछिए और यदि गर्मी है तो जब आप वाटरिंग कर रहे हैं तो पत्तों को अच्छे से आप वॉश कर दीजिए। ये क्रोटोन के पौधे को फिल्टर्ड सनलाइट में आप लगा सकते हैं। स्पंज की सहायता से इसके पत्तियों को साफ रखिए। ये रंग बिरंगे पौधे आपके दिमाग पर बहुत ज़्यादा सकारात्मक ऊर्जा डालेंगे, असर डालेंगे और आप बहुत ही पॉजिटिव महसूस करोगे जब आप घर में एंटर करोगे। आपने देखा होगा मॉल्स वगैरह में ये पौधे लगे होते हैं और काफ़ी हरियाली बिखेरते हैं। अगला पौधा है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट ये कम पानी और कम रख रखाव के साथ चलने वाला एक एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है। छोटे से बास्केट में आप इसे बहुत ही अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। ये जितने भी पौधे मैंने आपको बताए सारे छः से आठ इंच के बीच के कंटेनर में ग्रो होने वाले हैं और इन पौधों के रख रखाव का कंप्लीट वीडियो मेरे एवरग्रीन वाले चैनल पर है, आप जाकर देख सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और किसी पौधे के बारे में जानना है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए।